तो रिसेंटली दिवाली के जस्ट एक दो दिन बाद मेरे फ्रेंड का मुझे कॉल आया और वो पिछले पाँच साल से दुबई रह रहा था। उसके बाद वो करंटली अभी न्यूजीलैंड में रह रहा है और उसने मुझे ओवरऑल अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, क्योंकि हमारी काफ़ी दिन बाद बात हुई और उसने सारी चीज़ें मुझे बताई कि उसका बाहर रहने का एक्सपीरियंस क्या रहा और अर्निंग का क्या रहा। देखो, सबसे पहली मैं चीज़ बता दूँ, उसने दुबई में रह के काफ़ी सारी चीज़ें की। उसने मुझे काफ़ी सारी चीज़ें बताई कि मैंने ये किया, मेरे सिस्टर की शादी की और काफ़ी सारे काम किए। तो उसने मुझे बोला कि नो डाउट दुबई में रह के मैंने पैसे कमाया, अभी न्यूजीलैंड में वो रह रहा है, तो न्यूजीलैंड में रह के भी वो बोल रहा है नो डाउट मैं यहाँ पे पैसे कमा रहा हूँ, मेरे कुछ लोन है, मैं उन्हें भरना चाहता हूँ। बट उसने मुझसे एक अजीब सी बात कही जो मैंने सोचा नहीं था। उसने मुझसे ये कहा कि मैं सोच रहा हूँ ये जो लोन वोन या जो भी चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें हैं, वो बोल रहा था कि बाकी हैं, उनको मैं कवर अप करके मैं दो साल बाद India में आ जाऊँ। अब वो चीज़ मुझे वो न्यूजीलैंड में रहते हुए नहीं, जब वो दुबई में था तभी भी मुझे हर वो दो साल में यही बात बोलता था कि मैं सोच रहा हूँ कि मैं India में आ जाऊँ। अब देखो, ये बात झूठ हो सकती है, लेकिन जो फ्रेंड था वो मुझे अच्छे से जानता है और मैं भी उसे अच्छे से जानता हूँ, तो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा रीज़न होगा कि वो मुझे ऐसा झूठ कहेगा। अब ये रही मेरी एक फ्रेंड की कहानी। अब जो दूसरा फ्रेंड स्टूडेंट वीज़ा पे कनाडा गया था, वो भी मुझे सेम चीज़ कहीं ना कहीं कहता हुआ मिला कि जब मैं सोच रहा हूँ कि मैं थोड़ा अच्छा पैसा कमा लूँ, उसके बाद कमा के मैं India आ जाऊँगा, ठीक है। अब ये तो बात रही मेरे फ्रेंड्स की, ठीक है। अब बात आ जाते हैं कि मैं खुद एज अ काउंसलिंग करता हूँ, as a clinical SAS trainer, तो काफ़ी सारे रोल्स पर, स्पेशली Clinical SAS रोल पे मैं लोगों की काउंसलिंग करता हूँ। तो मैं काफ़ी सारे लोगों से abroad में भी कनेक्ट हुआ जिन्होंने मुझे रीच आउट किया इस चीज़ के रिगार्डिंग कि उन्हें Clinical SAS सीखना है। तो मैंने वो चीज़ें उनको बताई। उसके बाद मैंने उनसे एक सवाल किया कि जैसे कि आप अभी यूके में रह रहे हो या कनाडा में रह रहे हो या यूएस में रह रहे हो या किसी भी कंट्री में रह रहे हो, तो आपको वहाँ पर कैसा लग रहा है अपनी होम कंट्री छोड़ के, और मतलब आपने क्या सोचा है। ये मेरा एक जनरल सवाल रहता है लोगों से। क्यों मैं ऐसा पूछता हूँ? ताकि मैं एक्सप्लोर कर सकूँ, क्योंकि मुझे खुद कभी कभार मन होता है कि मैं बाहर जाऊँ कुछ टाइम थोड़ा पढ़ वढ़ के नॉलेज लेके और नॉलेज लेके India में आऊँ, बट ऐसा नहीं होता कि वहाँ जाके स्टेबल हो जाओ, ठीक है, थोड़ा मास्टर्स करने के लिए या पढ़ाई करने के लिए ऐसा कुछ होता है। अब जब मैं काउंसलिंग के दौरान लोगों से कनेक्ट हुआ ना, यूजली इससे पहले मैं मेरे फ्रेंड से कनेक्ट होता था, तो मेरे friends mostly twenty five to thirty के बीच में इस इस एज के लोग तो होते थे और वो मुझे अपना एक्सपीरियंस शेयर करते थे। अब जिन लोगों से मैं कनेक्ट किया, या तो वो स्टूडेंट भी थे, ठीक है, काउंसलिंग के दौरान, या तो वर्किंग प्रोफेशनल भी थे जो लास्ट पाँच दस ईयर से या पंद्रह ईयर से आउट ऑफ India रह रहे हैं। देखो, उन्होंने भी मुझसे एक सीधी सी बात कही कि अगर आप पचास हज़ार या एक लाख रुपए India में कमाते हो तो आपको abroad आने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैंने उनसे पूछा कि आप क्या सोच के बाहर गए थे। उन्होंने सिंपल सी एक चीज़ बोली कि पैसा, हम पैसा सोच के ही यहाँ पे आए थे। उन्होंने बोला कि यहाँ पे कोई कनेक्टिविटी नहीं होती और ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें शेयर की। तो मैं सुन के थोड़ा वो हो गया कि सभी लोग ऑलमोस्ट ऐसा क्यों कह रहे हैं। अब चलो, ये तो बात हो गई कि फ्रेंड्स के एक्सपीरियंस की और लोगों ने काउंसलिंग के दौरान मुझे कहा।
अब थोड़ा सा कंपैरिजन कर लेते हैं चीज़ों का, India वर्सेस abroad. तो पहला कंपैरिजन शुरुआत करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है पैसा। लोग बाहर जाते क्यों हैं? सबसे पहली चीज़ अच्छा पैसा कमाने। अब नो डाउट एक बात मैं बता देता हूँ, India से लोग बाहर जाते हैं तो रेस्टोरेंट में काम करते हैं, एज ए सिक्योरिटी गार्ड काम करते हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं मोस्टली स्टार्टिंग में वो पढ़ाई कर रहे होते हैं, उसके साथ सिक्योरिटी की रिसेप्शन में या रेस्टोरेंट में कहीं भी जॉब कर रहे होते हैं, पर उनकी जो सैलरी होती है ना वो काफ़ी अच्छी होती है इनिशियली। अब कनाडा के सेंस में देखोगे तो उतनी अच्छी नहीं होती, बट India के सेंस में देखोगे तो सैलरी काफ़ी अच्छी होती है जब उसको कन्वर्ट करोगे। तो एज अ सिक्योरिटी गार्ड काम करके भी आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। Let suppose fifty thousand per month या वन लाख पर मंथ या आप one point five lakh per month. जब मैंने स्टूडेंट से कनाडा में कनेक्ट किया और यूके में कनेक्ट किया, तो वो एज ए स्टूडेंट ही जब वो पढ़ाई के साथ जॉब कर रहे थे तभी भी वो वन लाख तक कमा लेते थे। और ऐसा नहीं कि वन लाख तक कमा लेते थे तो मतलब और खर्चे नहीं थे, तो और खर्चे थे, खर्चों के बाद भी वो कम से कम एटी थाउजेंड या वन लाख मैंने देखा बचा ले रहे थे। स्टार्टिंग में रेशियो कम ज़्यादा हो रहा था, लेकिन मैंने देखा कि कुछ टाइम बाद जब उनको काम करते हुए कुछ टाइम हो गया और उनकी पढ़ाई चल रही थी, ये बात ध्यान में रखना, वो फुल टाइम जॉब नहीं कर रहे थे, उसके बाद भी वो सत्तर से अस्सी हज़ार या साठ हज़ार मिनिमम बचा ही ले रहे थे, क्योंकि इनिशियल में स्टूडेंट के लिए थोड़ा सा पॉसिबल नहीं हो पाता है। मैंने देखा आप किसी भी ट्रेड से हो, जब तक आप फोकस ना हो, कॉलेज से ही आपने डिसाइड ना किया और टॉप टेन कंपनीज क्रैक ना की हो। तो एक बात तो है, मनी के मामले में अगर जल्दी पैसा कमाना है तो हाँ वो फैक्टर वहाँ पे विन होता है abroad कंट्रीज़ में। हम यहाँ पे फैक्ट्स की बात करेंगे, कंक्लूजन पे बात पे आएंगे। पैसा इनिशियली जब आपको India में कमाना है तो स्लो प्रोसेस होगा। अगेन मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा जो फोकस्ड हैं, जिनको क्लियरिटी है, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो कि लार्ज पॉपुलेशन नाइन्टी परसेंट में आते हैं, जिनको क्लियरिटी नहीं है, वो फोकस नहीं है, उन्हें नहीं पता कैसे पैसे बनाने हैं, चाहे वो करियर में या चाहे वो बिजनेस में। उस मामले में कनाडा या कोई भी अलग कंट्री, यूएस, विन विन हो जाता है in terms of quick money. ठीक है, आपको क्विक कैश फ्लो मिलता है। अगर आप India भेजोगे तो आप इजीली पचास साठ सत्तर हज़ार India भेज सकते हो। That is one thing. अब सेकंड चीज़ बात कर लेते हैं वर्क लाइफ बैलेंस। काफ़ी लोगों से जब मैंने बात की तो उनका ये भी एक कहना होता है कि वर्क लाइफ बैलेंस बाहर बेटर है। जैसे कि मेरी एक स्टूडेंट है जर्मनी में, तो वो बताती हैं कि काफ़ी सारी फ्लेक्सिबिलिटीज़ है वहाँ, वर्क लाइफ बैलेंस काफ़ी बेटर है कंपेयर टू India, क्योंकि उन्होंने India में भी काम किया। अब देखो, जो वर्क लाइफ बैलेंस वाली चीज़ है ये depend upon company to company. अगर बाहर भी आप किसी ऐसी कंपनी में या स्टार्टअप में काम कर रहे होगे तो वर्क लाइफ बैलेंस उतना बेटर नहीं होगा, बट एक चीज़ होती है, बाहर आपको कंपनसेशन उस चीज़ का ज़्यादा मिलता है compare to India. Let suppose India में आप दो घंटे या तीन घंटे काम करते हो तो शायद उतना आपको वैल्यू और कंपनसेशन ना मिले, लेकिन बाहर अगर आप दो तीन घंटे ज़्यादा काम करते हो, अगर कंपनी की रिक्वायरमेंट है, तो आपको कंपनसेशन और फ्लेक्सिबिलिटी और वैल्यू काफ़ी अच्छी मिलती है। और कंपेयर टू India, क्योंकि India ग्रोइंग कंट्रीज़ है एंड यूएस कनाडा पहले से ही मतलब एक स्टेबल इकोनॉमी है कहने को, ओके, तो स्टेबल इकोनॉमी है तो वहाँ पे रूल्स काफ़ी तगड़े हैं, जो एम्प्लॉयर रूल्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं। तो ऐसा नहीं कि एम्प्लॉयर आपको बार बार बोल दे कि भाई इतना काम करो उतना काम करो, तुम्हें करना ही पड़ेगा। Compare to India work life balance थोड़ा सा बेटर है बाहर। Okay, in terms of work, हम बाकी चीज़ों पे भी आएंगे। In terms of work, work life balance और मनी दोनों चीज़ वहाँ पे बेटर है। अब बात कर लेते हैं एक पॉइंट जो कि डिस्कस नहीं होता, बट मैं आपको बताना चाहूँगा, लीगल ट्रबल्स। देखो, बहुत लोग यूएस में जाते हैं तो वहाँ पे मतलब सिटीजनशिप लेने के लिए काफ़ी स्ट्रगल करते हैं, उसे रिन्यू कराने के लिए काफ़ी सारे प्रोसेसेस होते हैं। मुझे एग्जैक्टली सारे प्रोसेस याद नहीं, बट जिससे मैं बात कर रहा था हूँ, यूएस, यूके, दुबई, किसी भी कंट्री में उन्हें कुछ ना कुछ ऐसा प्रोसेस करना पड़ता है कि वीज़ा रिन्यू करा रहे हैं या वो प्रोसेस कर रहे हैं या ये प्रोसेस में है कि कब हमें ये मिल जाए, यानी कुछ ना कुछ लीगल चैलेंजेस उनके साथ इनिशियल कुछ ईयर्स चलते रहते हैं जो कि India में नहीं होंगे, बट बाहर आप जा रहे हो तो लीगल चैलेंजेस आपको बहुत होंगे। आपको वहाँ रहने के लिए ही काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ता है। इनिशियली नहीं, जब जब आप एज अ कॉलेज स्टूडेंट हो, बाद में काफ़ी लोगों का ऐसा मोटिव होता है कि मैं वहाँ का सिटीजन बन जाऊँ, मुझे पीआर मिल जाए, मुझे ग्रीन कार्ड मिल जाए, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये लीगल चैलेंजेस भी याद रखना, depend about country to country आपको सफ़र करना पड़ता है इनिशियल टेन ईयर्स या फाइव ईयर्स में, डिपेंड अपॉन जब तक वहाँ के आपको सिटीजनशिप या पीआर आपको ना मिल जाए। और ये जो सिटीजनशिप और लीगल ट्रबल्स, ये तलवार हमेशा आपके ऊपर लटकती रहती है। और इसी से कनेक्टेड मैं आपको जब नेक्स्ट पॉइंट बताता हूँ, फर्स्ट सिटीजन्स। देखो, आप India से बाहर अगर आप इंडियन हो ना, बाई बॉर्न, आप यहाँ की पैदाइश हो, आप किसी भी कंट्री में जाओ वो आपको एज अ कंट्री के प्राइमरी सिटीजन वो आपको एक्सेप्ट नहीं करते, आप हमेशा उनके लिए एक सेकेंडरी सिटीजन होते हो। तो काफ़ी जगह पे ऐसा देखा गया है कि बायसनेस होता है थोड़ा सा इन टर्म्स ऑफ एवरीथिंग। और बाहर तो कल्चर है ही, कनेक्टेड लोग नहीं है। India में जैसे लोग इंजॉय करते हैं चीज़ों को, भले झगड़ा भी करते हैं, इंजॉय भी करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं, बाहर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बाहर आदमी डिप्रेशन में चला जाता है, इसलिए वहाँ पे ड्रिंक करता रहता है, ठंडी जगह है वहाँ पे गर्म होने का ट्राई करता है, कुछ भी करता रहता है। और बाहर एक चीज़ आपने नोटिस की, जो बाहर रहता होगा ना, वो उसे काफ़ी ऐसा फील होता होगा कि होम सिकनेस, ये वर्ड सुने होंगे, घर की याद आना, ऐसी चीज़ें, क्योंकि बाहर लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता आप क्या कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो। कभी कभार ये चीज़ आपको काफ़ी अच्छी लगेंगी कि लोग आपकी पर्सनल चीज़ों में इंटरफेयर नहीं करते, लेकिन एक टाइम बाद आपको ये फील होने लगेगा कि भाई ये क्या है, खास करके जब आप अकेले हो, ठीक है, आप अकेले हो तो ये चीज़ें मैटर करती हैं। और लॉन्ग टर्म में जब आप पैसे वैसे बना लेते हो, सब सब चीज़ें आपके पास होती हैं, तो आपको चाहिए होती है कम्युनिटी, आपको चाहिए होते हैं लोग, ठीक है। No doubt out of India भी हर जगह इंडियंस है। जब आपको बात आती है ना कि आपको लार्ज स्केल पे चीज़ें चाहिए, आपको कनेक्ट करना है, एक्सप्लोर करना है, तो उतना ज़्यादा नहीं हो पाता और वो कंट्री के लोग आपको कभी भी प्राइमरी सिटीजन कंसिडर नहीं करते। बट अगेन ये हर जगह अलग अलग है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि मतलब लोग ऐसे हैं बाहर, लोग काफ़ी बढ़िया हैं, बट ये मान के चलना उनके दिमाग में हमेशा आप प्राइमरी सिटीजन नहीं हो, सेकेंडरी सिटीजन हो। कोई भी इशू होता है, कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप पे वो तलवार अगेन लटकती है, आपको थोड़ा बच के संभल के रहना पड़ता है कंपेयर टू India. India में भी आप बच के संभल के रहते हो, बट थोड़ा फ्री होके रहते हो, फ्री होके घूमते हो, आपको फील होता है this is my country, I am the citizen, word से बोलते हो। बट बाहर आपको काफ़ी संभाल के बोलना पड़ता है, संभाल के सोच के कोई भी एक्टिविटी करनी पड़ती है, because you feel कि बहुत मुश्किलों से मैं यहाँ पर रह रहा हूँ, कमा रहा हूँ, कुछ भी हुआ तो शायद मुझे डिपोर्ट भी कर दिया जाएगा। That is also one thing. No doubt वहाँ पे चीज़ें होती हैं, अच्छी चीज़ें भी होती हैं, बट अभी आपने देखा यूएस का एक वीडियो रिलीज़ हुआ था जहाँ पे एक पुलिस वाले ने शायद स्पीड ड्राइविंग की वजह से, रैश ड्राइविंग की वजह से एक लड़की को टक्कर मार दी थी, वो लड़की मर गई थी। और पुलिस वाला जो था वो मजाक उड़ा उड़ा रहा था उस लड़की का कि मतलब बीस हज़ार डॉलर दे देंगे इसके लिए, इतना कंपनसेशन काफ़ी है। अब वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड हो गई, उसके कैम रिकॉर्डर उनके मतलब बॉडी पे लगा रहता है एक रिकॉर्डर, ठीक है, उनके कपड़ों पे, तो उसमें रिकॉर्ड हो गई। तो ये चीज़ें होती है, नो डाउट ये चीज़ें India में भी हो सकती है, बाहर भी, बट वहाँ पे अगेन वो प्राइमरी सिटीजन वाला फैक्टर रहता है, आप उनके लिए सेकेंडरी हो, आप आए हो कमाने के लिए, उनके दिमाग में ऐसा होता है। अब बात कर लेते हैं शॉर्ट टाइम थॉट्स के ऊपर कि शॉर्ट टाइम में क्या थॉट्स होते हैं जो बंदे जाते हैं वहाँ पे। देखो शॉर्ट टाइम में यही होता है कि अच्छी जॉब लेंगे, पहले पढ़ाई पूरी करेंगे और पढ़ाई के साथ जॉब करेंगे और जो भी फीस है खुद से भरने का ट्राई करेंगे, वहाँ पे कहीं पीजी में रह लेंगे या ये सारी चीज़ें रहती हैं। फिर धीरे धीरे स्टूडेंट के मन में यही होता है कि फ़ोन लेंगे, अच्छा वो लेंगे, फिर India में आके कुछ चीज़ें खरीदेंगे। शॉर्ट टाइम में यही मोस्टली थॉट्स रहते हैं किसी भी बंदे के मन में। अब बात कर लेते हैं लॉन्ग टाइम थॉट्स के ऊपर। लॉन्ग टाइम में मैं बताऊँ, मैं जितने लोगों को रीच आउट कर चुका हूँ जो काफ़ी टाइम से रह रहे हैं, at least ten plus years, okay, मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा यहाँ पे जिनका ten plus years of experience हो आउट ऑफ India. तो टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, थर्टी, इन जब लोगों को मैंने कनेक्ट किया जो बीस, तीस, चालीस साल से रह रहे बाहर, उन सभी ने एक चीज़ बोली और उनमें से काफ़ी लोगों ने ये चीज़ इम्प्लीमेंट की कि वो वापस India आ गए। उनको सिटीजनशिप मिल गया था, उनको पीआर मिल गया था, उनको ग्रीन कार्ड मिल गया था, उसके बाद भी वो लोग India आ गए। उनका कहना ये था कि यहाँ पे हमें वो फील नहीं होता, ऐसा लगता है कि हमने पैसे कमा लिए लेकिन कभी भी अपनापन फील नहीं होता, मन नहीं होता एक टाइम बाद कि मैं यहाँ पे रहूँ। उन्हें लगता है कि मेरी पूरी फैमिली India में है या मेरे लोग मेरे अपने वहाँ पे है, क्यों ना मैं वहाँ जाके जीऊँ, वहाँ जाके रहूँ। यही चीज़ आपको शायद India में रहते हुए फील हो, आप कहीं शहर में रह रहे हो, बैंगलोर या कहीं पे, आपका गांव कहीं और हो, तो आपको एक टाइम बाद फील हो सकता है कि मैं क्यों ना जब अच्छे पैसे कमा लूँ तो मैं अपने गाँव में जाके रहूँ, वहाँ पे चीज़ों को बिल्ड करूँ। सो या this is a common feeling. अब ये जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ, इन चीज़ों को मैंने खुद सुना काउंसलिंग के दौरान लोगों से। उसके बाद मैंने मुझे और जानना था, क्रॉस वेरीफाई करना था, तो मैंने कोरा पे पोस्ट पढ़े, तो काफ़ी लोगों ने ये चीज़ लिखा कि वो पचास साल से, बीस साल से, तीस साल से abroad रह रहे हैं, अब वो मूव ऑन कर रहे हैं India में। तो ये चीज़ें आप पढ़ सकते हो। अगेन इस वीडियो का पर्पस आपको मोटिवेट या डीमोटिवेट करना नहीं था, इस वीडियो का पर्पस आपको अवेयर करना था। अब इस चीज़ पे मेरा कंक्लूजन क्या है, मेरा कंक्लूजन क्या है पता है, मैं क्या सोचता हूँ। देखो, पहली चीज़ आप India में रह के एक स्किल्ड एम्प्लॉय बन जाओ। स्किल्ड एम्प्लॉय मीन्स किसी अच्छी चीज़ को सीख लो, नो डाउट आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है उससे फ़र्क नहीं पड़ता, एक अच्छे स्किल को सीख लो, एक अच्छे जॉब को ले लो, एक दो साल काम करो India में, अच्छी कंपनी को ज्वाइन करो, कम से कम आपकी सैलरी फिफ्टी प्लस थाउजेंड होनी चाहिए, ठीक है, within one two year. Fifty plus thousand salary होने के बाद विद इन वन टू ईयर आप थोड़ा फ्री फील करोगे, थोड़ा फ्री, ओके, not exactly कि एकदम फ्रीडम। फिर उसके बाद दो तीन साल में सैलरीज को ग्रो करो, कम से कम एटी या वन लाख के पास ले जाओ। अब आप फ्री हो अपने डिसीजन को फ्री होके लेने के लिए। फ्री यानी मेंटली प्रेशर नहीं रहेगा। अक्सर लोग बाहर जाने का डिसीजन तब लेते हैं जब लाइफ में उनके पास कुछ नहीं होता। मैं मानता हूँ आपको बाहर जाने का डिसीजन तब लेना चाहिए जब लाइफ में आपकी चीज़ें सेट हो। मैं जैसे अभी कैसा सोचता हूँ, अभी मैं एज ए काउंसलिंग और ट्रेनर हूँ, मैं कॉर्पोरेट में काम भी कर चुका हूँ एक अच्छे रोल के लिए, क्लिनिकल सेल्स रोल के लिए। तो मुझे अगर बाहर जाना है तो मैं शायद रिलेवेंट नॉलेज लेने जाऊँगा क्लिनिकल के लिए, और कुछ मैं शायद पढ़ाई करने चला जाऊँ, नॉलेज लेने चला जाऊँ, एक्सप्लोर करने चला जाऊँ। मुझे बाहर ऐसा नहीं है कि मैं वहाँ पे पैसे कमाने जाऊँ, ठीक है, क्योंकि India में रह के अगर मैं पचास हज़ार एक लाख कमा सकता हूँ तो मुझे लगता है कि अगर मेरे खर्च खर्चे लिमिटेड है ना तो उतने ज़्यादा मुझे ज़रूरत नहीं है, अनटिल अनलेस मेरा थॉट लाखों या करोड़ों का हो, ठीक है। तो अगर आप एक मिड कोर हो कि आपकी सैलरी वन लाख हो, तो पहले अपनी स्किल्स को डेवलप करके बाहर जाके एक्सप्लोर करो, जो आपकी इच्छाएं हैं, जो मन करता है वो करो। Let suppose आपको इस चीज़ में पढ़ाई करनी है तो जाके उस चीज़ में पढ़ाई करो, अपने आप को एक्सप्लोर करो, लोगों को एक्सप्लोर करो, लोगों से जानो, सीखो। उसके बाद वापस India आ जाओ, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास स्किल्स है, नॉलेज है, सारी चीज़ें हैं, आपको एक्सप्लोर करना था, बाहर एक्सप्लोर करके आ गए। लोगों का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा उल्टा होता है, India में कुछ नहीं होता मोस्टली, आपकी लाइफ में चीज़ें नहीं अच्छी चल रही होती, ऑन टॉप ऑफ that आप सोचते हो कि बाहर जाके मैं मेरी लाइफ ठीक कर लूँगा। नो डाउट ठीक तो होती है, बट थोड़े टाइम बाद कमाने के बाद आपका वो मन भर जाता है कि पैसे से आपका पेट नहीं भरने वाला, एक टाइम के बाद पॉकेट तो भर जाती है, और वो चीज़ आप India में भी कर सकते हो। एक दो साल India में भी मन लगा के मेहनत कर लो ना तो आप सेट हो जाओगे। बट हाँ, ये बात सही है कि आप कनाडा या यूके या किसी कंट्री में जाते हो तो इनिशियल पैकेज ही आपका बूस्ट हो जाता है, तो स्ट्रगल का स्पान कम हो जाता है। अब नो डाउट आपकी स्किल अच्छी है बुरी, लेट सपोज अब सिक्योरिटी गार्ड की स्किल कोई बहुत अच्छी नहीं होती है, बट वहाँ पर रह के आप बहुत अच्छा कमा सकते हो। India में सिक्योरिटी गार्ड रह के आप अच्छा नहीं कमा सकते, बट नो डाउट अगर अच्छी स्किल है, लेट सपोज मैंने as a clinical SAS programmer काम किया है, इस रोल पे मैंने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी हैं और इस रोल की India में भी पे अच्छी है, ग्लोबली भी पे अच्छी है, चाहे मैं India India में काम करूँ या abroad में काम करूँ, मुझे जो ग्रोथ और पे है वो काफ़ी अच्छा मिलेगा। अच्छा स्किल आपकी लाइफ बदल सकता है, चाहे आप India में रहो बाहर रहो। मेरा मानना है फ्री रहो। ऐसा क्यों होता है कि मतलब अगर आप अच्छा कमाओ तो आप मूव करो, अर्न गुड मनी। अगर बाहर रह रहे हो तो वहाँ मिनिमम आप ट्राई करो कि आप दो तीन लाख पर मंथ कमाओ, आप मूव कर सकते हो, राइट। आप इजीली फ्लाइट टिकट्स अफोर्ड कर सकते हो, आप वहाँ से मूव हो, फिर मन करे तो वापस abroad जाओ, वहाँ पे काम करो। You should be free. अब ये चीज़ें पॉसिबल कब होती हैं? ये चीज़ें पॉसिबल तभी होती हैं दोस्तों जब आपके पास अच्छा स्किल हो। जब तक आप जॉब की तलाश में होते हो, जब तक आप किसी रेस्टोरेंट में काम कर रहे हो, जब तक आप किसी बुक स्टोर पे काम कर रहे हो, जब तक आप जैसे India में डी मार्ट होता है वैसे आउट ऑफ India एक होता है वॉलमार्ट, राइट। जब तक आप ऐसी जगह काम कर रहे हो एंड अनटिल अनलेस ऊपर की पोजीशन पे ना हो, तो आपको फ्रीली सोच पाना, India आना, वहाँ पे चीज़ बनाना कि आगे फ्यूचर बनाओ, वहाँ पे शादी करो और फैमिली सेटल करो, ये प्रोसेस बहुत ही लंबा हो जाता है। इन प्रोसेस को छोटा करने एक सिंपल सा method, have a good skill, Grow and get a good job. Either you work in India, either you work in abroad, get a good money and that's all. चाहे किधर भी काम करो, अच्छी सैलरी लो एंड that's all. आप फ्री रहने चाहिए एंड then मेरा वो कहना है, ऐसा कोई फिक्स रहने की ज़रूरत नहीं है, नहीं मुझे इतनी मेहनत की मैं यहीं पे रहना है, मुझे इतनी मेहनत की यहीं पे रहना है। सेम सैलरी अगर ऑलमोस्ट आसपास आपको India में भी मिले, जैसे abroad में रह के दो लाख मिले, India में रह के एक लाख मिले, कोई बुराई नहीं है, India में एक लाख में भी खुश रह सकते हो। बट अगर आपके पास ऑप्शन नहीं होता, India में रह के सैलरी तीस हज़ार मिलने वाली है, abroad में दो लाख मिल रही है, तब आप जाके फ्रस्ट्रेट होते हो और तब आपको लगता है कि नहीं मुझे बाहर ही रहना चाहिए। पैसा एक रीज़न है, क्योंकि पैसा वहीं पर है। तो आप क्या जॉब करते हो वो मैटर करता है, क्योंकि as a security guard head in charge शायद डेढ़ दो लाख आप कनाडा, यूके, यूएस में कमा लो, India में सिक्योरिटी गार्ड रह के आप नहीं कमा पाओगे, राइट। आपकी स्किल मैटर करती है। But as a clinical SAS programmer, as a software engineer, as a full stack developer, आप India में भी बहुत पैसा कमा सकते हो, आप बाहर भी बहुत पैसा कमा सकते हो। एट the end चीज़ें आके रुकती हैं एक चीज़ पे, what's your role, what skill you are having, are you updating your skills और not. सो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। वीडियो को लंबा ना करते हुए यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।